तो मेरा नाम Aman Lajpal, शुरू करते हैं आज की वीडियो। भाई सबसे पहली बात हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से, मैं सबसे पहले आपको woocommerce का जितना भी बेसिकली wordpress का जितना भी dashboard होगा वो पूरा एक्सप्लेन करूँगा ए टू जेड। तो आपको चिंता लेने चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि शॉपिफाई आपने ट्राई कर रखा है, सब कुछ आपका ट्रायल एंड हो चुका है और अभी आप सोच रहे हैं कि आपको वापस से रीस्टार्ट करना है अपना बिजनेस, लेकिन आप चाहते हैं कि आप कम बेसिकली पैसा लगाएं ये सब चीज़ों में, वेबसाइट और ये सब चीज़ों में, ताकि आप जो है मेन चीज़ फोकस कर पाए मार्केटिंग पे। बिकॉज मेन चीज़ मार्केटिंग ही है। अगर मार्केटिंग ठीक से नहीं कर पाओगे आप, या फिर फेसबुक एड्स या फिर या फिर गूगल एड्स जो भी हैं वो आप रन कर रहे हो, वो अगर आप ठीक से उस पर फोकस नहीं करोगे और ये सब चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करोगे तो आपको क्या होगा, एट दी एंड जो है वो आप कहीं ना कहीं डीमोटिवेट होने चले जाते हो, या फिर आपका बिजनेस आप बंद कर देते हो, या पंद्रह दिन का ट्रायल के बाद आप उसको कंटिन्यू नहीं करते हो शॉपिफाई के प्लान को, तो उसके बाद नहीं करते हो। तो इस वजह से मैंने एक तरीके से ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि woocommerce बेसिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप अपना जो बेसिकली आपका जो वेब स्टोर है वो आप जो है बना सकते हो, और वो भी यहाँ पे आपको सिर्फ होस्टिंग और डोमेन जो है परचेज़ करना पड़ता है, जो कि काफ़ी एक तरीके से इनएक्सपेंसिव होता है एज़ कंपेयर टू शॉपिफाई। लेकिन हाँ, शॉपिफाई के बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि शॉपिफाई अच्छा नहीं है, शॉपिफाई जो है अपनी तरफ से बहुत ही बढ़िया है वो भी, और शॉपिफाई की काफ़ी अच्छे ऐप्स भी हैं अवेलेबल। लेकिन woocommerce अगर एक बिगनर है कोई जिसके पास ज़्यादा बेसिकली इन्वेस्टमेंट नहीं है, जो कि ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता वेबसाइट्स या फिर ये सब चीज़ों में, वो खुद से लर्न करके कोई चीज़ को कर सकता है और ये ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला आपको खुद की वेबसाइट बनाना सीखने में। हो सकता है आप जो स्टार्टिंग आप जो शॉपिफाई से आप करेंगे तो उसमें आपको हो सकता है कि आप वन वीक में आप अगर बिगनर हैं तो पूरा शॉपिफाई स्टोर तैयार कर लें, एक दिन में तैयार कर लें। तो यहाँ पे woocommerce जो है वो एक तरीके से यहाँ पे हो सकता है आपको थोड़ा टाइम लग जाए सेटअप करने के लिए, आपको वेबसाइट का लुक जो है वो अपने आप से समझना पड़ेगा कैसे आपको रखना है, तो थोड़ा इसमें डिटेल में थोड़ा समझना पड़ेगा चीज़ों को। आ, बाकी वैसे काफ़ी easy होने वाला है क्योंकि यहाँ पे सब कुछ ड्रैग एंड ड्रॉप होगा और जैसे आप शॉपिफाई में करते हैं उसी तरीके से बाकी थोड़ी चीज़ें होंगी। जैसे शॉपिफाई में ऐप्स होते हैं तो यहाँ पे आपको प्लगइन्स मिलेंगे, तो उस तरीके की चीज़ें होंगी। मैं आपको पूरा dashboard एकदम ए टू जेड इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। और आपने लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से आपको होस्टिंग परचेस करनी है, डोमेन कैसे खरीदना है, आपको आ, क्या चीज़ आपको किस तरीके से सेटअप करनी है होस्टिंग और डोमेन के रिगार्डिंग। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता रखी हैं। और आ, सबसे बड़ा जो फ़ायदा है एक तरीके से यहाँ पे आपको ईमेल जो है वो बिजनेस ईमेल free मिलता है क्योंकि आप होस्टिंग खुद की परचेज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक तरीके से बिजनेस ईमेल का आपको कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैं इसलिए जो है एक तरीके से इस चीज़ को आपको बताना चाहूँगा कि आप इस चीज़ को कर सकते हैं। बाकी शॉपिफाई में बहुत से एप्लीकेशन हैं जो कि पेड होंगे, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें free में मिल जाएंगी। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें यहाँ पे जो बहुत free में है, और वहाँ पे अगर आप वही अगर आप शॉपिफाई में जाएंगे तो वहाँ पे आपको shipping के रिगार्डिंग, जैसे india में जो है वो shipping सीओडी रहता है, राइट, तो उसके रिगार्डिंग आपको अलग से ऐप्स डाउनलोड करने पड़ेंगे जो कि आपको जो है पेड एप्लीकेशन होंगे, उनमें आपको सेवन डेज़ का free ट्रायल मिलेगा या फिर इस तरह की चीज़ें मिलेंगी। तो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे free एप्लीकेशन भी अवेलेबल हैं, पेड भी अवेलेबल हैं, तो और free में आपका काम मोस्टली हो जाता है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि आपको पेड खरीदना पड़ेगा कंपलसरीली, पेड आपके ऊपर होता है कि उसमें कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनलिटी होती है जो कि ज़रूरी नहीं है कि कॉमन यूज़ हो, ठीक है। तो बाकी हम लोग इस चीज़ में पूरा मतलब जो ये बेसिकली सीरीज़ रहने वाली है काफ़ी एकदम कम बजट में जो है आपका बेसिकली ये पर्टिकुलर स्टोर जो सेटअप होगा। तो शुरू करते हैं, हम लोग जानने की कोशिश करते हैं किस तरीके से आपको पूरा dashboard समझा देता हूँ मैं एक बार कि किस तरीके से जो है ये WordPress का dashboard होता है, woocommerce क्या होता है और ये प्लगइन्स क्या होते हैं। ये जो शॉपिफाई में अगर आप लोग शॉपिफाई के रिगार्डिंग भी नहीं जानते तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे आपको मैं बताने वाला हूँ कि woocommerce ये सब चीज़ों का लेना देना नहीं है शॉपिफाई से, ठीक है। तो ये एकदम अलग ही है। तो चलो हम लोग चलते हैं अपनी स्क्रीन पे और जानने की कोशिश करते हैं। तो जैसे कि हम लोग अपनी स्क्रीन पे आ चुके हैं और हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो है, यहाँ पे मैंने जो बेसिकली डोमेन जो परचेज़ किया था वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। मैंने आपको सारी चीज़ें बता रखी हैं पिछली वीडियो में, उसकी लिंक मैं आपको पिछली वीडियो को जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि कैसे आपको अपना डोमेन परचेज़ करना है, कैसे आपको होस्टिंग परचेज़ करनी है, उसके बाद कैसे उसको सेटअप करना है, कैसे आपको अपना H T T P S, H T T P को एच टी टी पी एस में कन्वर्ट करना है, और साथ में जो है आपका डोमेन किस तरीके से जो है आपको WordPress जो है कैसे इंस्टॉल करना है अपने डोमेन पर, अपने होस्टिंग पे, और बाकी उसके बाद में ये सारी चीज़ें आपको मैंने पिछली वीडियो में बता रखी हैं, राइट। पिछली वीडियोस का आप फॉलो कर सकते हैं, पूरी प्लेलिस्ट है जो मैंने बना रहा हूँ मैं आपके लिए, और ये बिगनर फ्रेंडली होगी, तो यहाँ पे आपको कोई ऐसे पहले की कोई नॉलेज होना ज़रूरी नहीं है, तो इस चीज़ को आप एक बार देख सकते हैं। और बाकी मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा, ये देखिए मैंने यहाँ पे सब डोमेन बेसिकली जो है उस पर मैंने अपने ये बेसिकली स्टोर आपको बना के दिखाऊँगा मैं पूरा। और स्टोर का नाम जो मैंने फ़िलहाल जो है स्टोर नेम ही रखा है। यहाँ पे आपका जो स्टोर का जो नेम है वो इस जगह पे आएगा जहाँ पे मैंने स्टोर नेम लिख रखा है, ओके। और ये हमारी बेसिकली वेबसाइट इस तरीके से दिख रही है, जो कि एक सैम्पल पोस्ट हमें दिख रहा है यहाँ पे, राइट। और ये सारी चीज़ें हमें दिख रही है। ये एकदम ऐसे लगेगा आपको शॉपिफाई जो आप स्टोर यूज़ करते हैं ना, सेम शॉपिफाई स्टोर या सिमिलर आप कह सकते हैं, एकदम मतलब सिमिलर स्टोर बनेगा आपका शॉपिफाई के जैसे, और woocommerce में होगा, WordPress बेस्ड होगा पूरा, ठीक है। तो इसमें हम लोग ज़्यादा देरी ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख ही सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने अपना डोमेन जो मैंने परचेज़ किया तो पहले वो टाइप कर रखा है, और उसके बाद मैंने जो है वो फॉरवर्ड स्लैश करके डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन लिख रखा है, राइट। ये चीज़ जो लिखी है ना ये काफ़ी मेन है, ये आपको जो है अपने एडमिन पैनल पे जो है पहुँचा देती है। जैसे आपने अगर मेरे मेरी लास्ट वीडियो को फॉलो किया होगा तो आपको पता होगा कि आ, मैंने आपको कहा था कि इसके आगे कुछ नहीं लिखना है जब सेटअप कर रहे थे हम लोग WordPress जो डाउनलोड कर रहे थे, तो इसके अगर आपने कुछ लिखा है तो आप यहाँ पे उसको बैक आप फॉरवर्ड स्लैश लगा के लगा के जो है आप उसके आगे लिख सकते हैं वो चीज़ें। बाकी ये इस तरीके से रहेगा हमारा डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन, ठीक है। मैं इस चीज़ को एक बार रिपीट कर देता हूँ। आपका जो डोमेन का नाम है जो आपने परचेज़ किया है, जैसे एक्स वाई जेड जो आपका स्टोर का नाम है सपोज, ठीक है, जो आपने डोमेन जिसका परचेज़ किया है, तो यहाँ पे आएगा X Y Z dot com और forward slash W P hyphen admin, W P यानी कि WordPress और हाइफन एडमिन, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको लिख देना है। यहाँ पे मैं अपना सब डोमेन यूज़ कर रहा हूँ ताकि आप लोग भी इस पर्टिकुलर वेबसाइट जो हम लोग बना रहे हैं उस चीज़ को आप जाके देख सकें कि किस तरीके से जो है वो दिख रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जाके जो है देख सकते हैं। यहाँ पे मतलब ये डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन हटा देंगे आप, और उसके बाद में ये पर्टिकुलर डोमेन है इस पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। इसकी लिंक भी मैं आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो इस तरीके से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन जैसे टाइप किया, अब इसको एंटर कर लेंगे।
तो इससे एंटर करने से जो है वो आप डायरेक्टली पहुँच जाएंगे अपने एडमिन के लॉगिन पैनल पे। तो वहाँ पे लॉगिन क्रेडेंशियल्स आपको डालने होंगे, जैसे कि आपकी लॉगिन डिटेल्स जो होती हैं वो सारी चीज़ें आप डाल देंगे और उसके बाद जो है आप लॉगिन हो जाएगा आपका। जैसे आपको लॉगिन का यूज़र नेम होगा, पासवर्ड होगा, वो सब चीज़ें डाल के लॉगिन कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जैसे अपना पेज पे आ रखे हैं यहाँ पे, और यहाँ पे हम देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी खास नहीं है अभी। तो हम इस चीज़ को पूरा एकदम एक तरीके से मैं आपको पूरा dashboard पूरा सारी चीज़ समझाऊंगा, मतलब ए टू जेड जितने भी ये आपको टैब्स दिख रहे हैं ना, इस पर्टिकुलर वीडियो का एम यही रहेगा कि मैं आपको पूरा WordPress के जितने भी टैब्स हैं वो उसका ओवरव्यू दूंगा मैं आपको, ताकि आप जो है वो एक तरीके से कंफ्यूज ना हो। इसमें बहुत से टैब्स ऐसे भी हैं जो कि आपको यूज़ ही नहीं होने वाले, क्योंकि हम लोग एक ecommerce बेस्ड वेबसाइट बना रहे हैं तो हम लोग कोई ब्लॉग वाली वेबसाइट तो क्रिएट नहीं कर रहे हैं। अगर आप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग ब्लॉग बेस्ड कुछ नहीं कर रहे, तो हम लोग सिर्फ ecommerce बेस्ड कर रहे हैं। तो इसी वजह से जो है हमें जैसे कमेंट सेक्शंस होता है, ये सब चीज़ों की यूज़ नहीं होगा हमें, ठीक है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जिसका हमें यूज़ नहीं होगा। और तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमको टैब दे रखा है एक, उससे पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे देखिए यहाँ पे ये WordPress हमें दिखा रहा है, इसे क्लिक करते ही आप जो है अपने WordPress पैनल पे आ गए, ठीक है। और ये हमारा स्टोर का जो नाम है हमारा, जैसे आपने जो स्टोर का नेम रखा है जब आपने WordPress डाउनलोड किया था वो यहाँ पे आएगा। अदरवाइज़ जो है इसे बाद में चेंज भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है ये चीज़ के रिगार्डिंग। और जैसे विजिट साइट का जो है हमें आ रहा है, जिससे कि आप जो है अपनी साइट बेसिकली अपनी जो वेबसाइट है आपकी वहाँ पे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे कमेंट्स जो आपके रहेंगे, अगर सपोज आप ब्लॉग वाली वीडियो ब्लॉग वाली बेसिकली आप वेबसाइट बना रहे हैं तो वहाँ पे ब्लॉग के जितने भी कमेंट्स होंगे वहाँ यहाँ शो होंगे। यहाँ पे आप बेसिकली देख सकते हैं न्यू का टैब है जो कि आपको जैसे पोस्ट कोई क्रिएट करना है, कोई पेज क्रिएट करना है, कोई यूज़र क्रिएट करना है, तो वो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। डब्ल्यू पी फॉर्म्स हैं जहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा खास जानने की ज़रूरत नहीं है इसमें। और dashboard जो है वो हमारा यही रहेगा। यहाँ पे हमारे बेसिकली कुछ डिफरेंट टाइप्स ऑफ चार्ट्स आप यहाँ पे रहेंगे, जिसमें कि आपको पता चलेगा कि क्या क्या चीज़ें हैं, कितना वेबसाइट ट्रैफिक था, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे शो कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आपको क्या क्या चीज़ें शो करनी है, क्या नहीं करनी है। तो इसको हम लोग यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं सारी चीज़ों को, ठीक है। तो इस सब चीज़ों को हम लोग रिमूव कर सकते हैं यहाँ से। जैसे आप स्क्रीन ऑप्शंस पे जाएंगे तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें सिलेक्टेड हैं, राइट। इसको हम लोग रिमूव कर सकते हैं यहाँ से, जैसे अनचेक कर लेंगे इसे तो आप ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से ये आपका पूरा dashboard खाली हो चुका है। अब आपकी मर्जी है आपको क्या चीज़ में से डालनी है क्या नहीं डालनी है, ओके। तो जैसे यहाँ पे ये सारी चीज़ आ रही है, साइट हेल्थ स्टेटस, ये सब डाल सकते हैं आप। बाकी हम लोग जो प्लगइन डाउनलोड करेंगे उससे भी कुछ चीज़ें जो है वो dashboard में यहाँ पे शो होंगी हमें। इस चीज़ को फ़िलहाल ऐसे हम लोग एम्प्टी रहने देते हैं ताकि हमें ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो। और यहाँ पे सेकंड जो हमारा टैब है वो होम का टैब है, यानी ये तो dashboard के अंदर ही आएगा आपका, ठीक है। उसके बाद हमारा जो है सेकंड टैब पोस्ट वाला टैब है, जिसमें कि ऑल पोस्ट्स होंगी, ऐड न्यू या फिर कैटेगरीज या टैग्स। तो इसको हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। अगर आप पोस्ट वाली वेबसाइट, अगर सपोज ecommerce वेबसाइट के अंदर ही अगर आप सपोज़ कोई कंटेंट आप क्रिएट कर रहे हैं, अगर आप एस के थ्रू ट्रैफिक लेके आना चाहते हैं तो उस केस में जो है आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो कि आपके प्रोडक्ट के रिलेटेड होंगी या फिर एक तरीके से वैल्यू ऐड करेंगी आपके प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। तो मतलब जितने भी आपकी ऑडियंस होगी, जो भी बेसिकली आपके कस्टमर्स होंगे, उनमें कुछ वैल्यू ऐड होगी यहाँ पे से। तो यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट जो एक पोस्ट बनी हुई है वो हमारी है हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो ये आपकी मर्जी है, इसको ट्रैश करना चाहते हैं ट्रैश कर सकते हैं। ये एक पोस्ट जो मैंने आपको दिखाई थी वेबसाइट पे अभी रिसेंटली इस वीडियो के स्टार्टिंग में, ये वही पोस्ट थी, इसे हमने डिलीट कर दिया है। अगर हम इसे जाके अब जैसे अपनी साइट पे जाके देखेंगे तो ये वहाँ पे नहीं होंगी। देखिए यहाँ पे हम लोग को नथिंग ही है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। और इसको जैसे हम लोग, मैं आपको बताया था कि इसको क्लिक करते जैसे आप जो है डायरेक्ट अपने WordPress के dashboard पे आ जाएंगे, ठीक है। तो हमने जैसे पोस्ट के रिगार्डिंग जाना है, यहाँ पे आप ऐड भी कर सकते हैं अपनी कोई न्यू पोस्ट अगर सपोज़ आपको ऐड करनी है तो वो जो है वो आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड न्यू का बटन दिया हुआ है, इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो है वो आपकी जो पोस्ट है वो यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हैं। सपोज़ हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आपको कुछ जैसे कुछ डालना है, सपोज़ पैराग्राफ या फिर इमेज कोई डालनी है, गैलरी डालनी है, कुछ भी जैसे लिस्ट आपको क्रिएट करनी है तो वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। और उसके बाद जो है इसको प्रीव्यू कर सकते हैं। प्रीव्यू करना भी एक तरीके से ज़रूरी होगा। जब हम लोग प्रोडक्ट प्रोडक्ट क्रिएट करेंगे तो वहाँ पे हम लोग पहले प्रीव्यू करेंगे, उसके बाद ही पब्लिश करेंगे, ताकि हम लोग इस चीज़ को एक, एक तरीके से अच्छे से मेंटेन कर पाएँ। और यहाँ पब्लिश कर देंगे हम लोग इसको, ताकि आपको पता चले कि किस तरीके से ये पोस्ट क्रिएट होती है। ये हमने सिर्फ टाइटल लिखा है उसका पोस्ट का, तो यहाँ पे व्यू पोस्ट का ऑप्शन आ रहा है, इसको हम लोग राइट क्लिक करके हम लोग ओपन कर सकते हैं दूसरी टैब में, ताकि हमारा जो करंट टैब है वो हिंडर ना हो, इस चीज़ के रिगार्डिंग कुछ डिफ़िकल्टी ना आए। फ़र्स्ट पोस्ट जैसे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमने क्रिएट कर ली है। इस तरीके से हम लोग पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन हमारा मेन ऑब्जेक्टिव जो है पोस्ट क्रिएट करना नहीं होगा। मैं अभी भी आपको कह रहा हूँ, तो आ, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव जो होगा वो प्रोडक्ट्स को ऐड करना होगा। और किस तरीके से हम लोग बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐड कर सकेंगे, हम लोग क्या चीज़ तरीके से हम लोग, क्योंकि कोई भी एक प्रोसेस में हमें कि जितने भी ecommerce के रिलेटेड जितने प्रोसेसेस होते हैं तो बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, तो एक जो पर्टिकुलर सिंगल पर्सन है वो बहुत सारे प्रोसेस को एक साथ नहीं संभाल सकता, तो हमें बहुत सी चीज़ें ऑटोमेट भी करनी पड़ेंगी, हमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो एक तरीके से easy करने की कोशिश करनी है टाइम बाय टाइम, बिकॉज जैसे जैसे आप चीज़ों को करते जाएंगे तो हमें easy करना है उन सब चीज़ों को, ताकि हमें जो है आगे जाके उस चीज़ में डिफ़िकल्टी ना फेस करनी पड़े। तो इसके साथ में हम लोग जैसे देख सकते हैं हमने पोस्ट वाला जो टैब था वो हमने चेक कर लिया है, उसके रिगार्डिंग ये वीडियो नहीं है तो हम लोग उसको इतना ही रखते हैं। और बाकी मीडिया जो है हमारा एक सेक्शन होगा जहाँ पे हमारी जितनी भी एक तरीके से इमेजेस होंगी या फिर वीडियो वीडियोज़ होंगी या जो भी चीज़ें आप मीडिया बेसिकली जो होगा आपका जेपीजी इमेज या फिर पीएनजी इमेज, जो भी इमेजेस हैं आपकी, या फिर जो भी एक तरीके से आपकी जब प्रोडक्ट की जितनी भी इमेजेस होंगी या जो भी आप अपने वेबसाइट पे जो है आप बेसिकली डिस्प्ले करेंगे इमेजेस अपने होम पेज पे, वो सारी इमेजेस जो हैं वो यहाँ पे आपको शो होंगी, ठीक है।
तो यहाँ से आप जैसे ऐड कर सकते हैं नई इमेजेस, लेकिन वो हमें भी करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसे ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। तो ये हमारा मीडिया का सेक्शन है। अगर आपको कोई सपोज़ बोले कि आपको कोई पर्टिकुलर चीज़, सपोज़ आपको कोई ऐसे होम पेज के लिए सपोज़ आपको इमेज ऐड करनी है तो इमेज यहाँ से ऐड कर सकते हैं आप, या तो फिर डायरेक्टली आप जब हम लोग आगे भी जाएंगे सीखेंगे उस चीज़ को डायरेक्टली भी कर सकते हैं और इस पर्टिकुलर एरिया से भी कर सकते हैं। अगर आपको देखनी है अपनी वेबसाइट में आपके कितनी सारी इमेजेस हैं, कितनी क्या-क्या चीज़ें हैं, कितने मतलब मीडियाज़ अवेलेबल हैं, तो वो सारे मीडियाज़ यहाँ पे अवेलेबल होंगे। अगर सपोज़ आपने यहाँ पे कोई प्रोडक्ट की इमेज ही डिलीट कर दी तो वो प्रोडक्ट की इमेज आपको आपके वेबसाइट पे शो ही नहीं होगी। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ को जो है वो समझ के रखना है और इस चीज़ को ज़्यादा छेड़ना नहीं है, ठीक है। और ये सिर्फ आपके लिए ताकि भाई आपको पता चल जाए कि आपके वेबसाइट पे कितनी सारी इमेजेस अवेलेबल हैं, उन्हें आप सर्च कर सकते हैं। अगर आपने इमेज को जो है टैगिंग ठीक से कर रखी है, अपने इमेज के अंदर टाइटल्स लिख रखे हैं, जो भी चीज़ें आपने लिख रखी हैं सारी चीज़ें, तो यहाँ पे आप उसे सर्च भी कर सकते हैं कि कौन सी इमेज आपको सर्च करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग मीडिया को इतना ही रहने देते हैं और पेजेस पे हम लोग चले जाते हैं। पेजेस जो है यहाँ पे आपको different type of pages add करने होंगे, जिसमें कि होम पेज होगा, पॉलिसी पेज जैसे प्राइवेसी पॉलिसी पेज है जिसे हम लोग एक तरीके से पूरा एकदम रिनोवेट कर देंगे, एकदम मतलब फ्रॉम स्क्रैच हम लोग सीखेंगे किस तरीके से करनी है सारी चीज़ें। सैम्पल पेज यहाँ पे हम दे रखा है, जो सैम्पल पेज हमने देखा था वही चीज़ है ये, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा प्राइवेसी पॉलिसी पेज एक बार देख लेते हैं किस तरीके से दिखता है अभी के लिए। तो देखिए ये इस तरीके से जो है वो कुछ दिख रहा है आपको आ, अपना प्राइवेसी पॉलिसी पेज, जो कि हम चेंज करेंगे। इसका जो अंदर का कंटेंट है वो चेंज होगा क्योंकि हमारा ecommerce बेस्ड जितनी पॉलिसीज़ होंगी वो सारी यहाँ आएंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आएंगी। पेजेस जितने भी क्रिएट होंगे यहाँ से आप पेज क्रिएट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें होंगी। तो उसके बाद हमारा जो है यहाँ पे आप ऐड न्यू जो है वो क्लिक करके भी वो सब चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पता चलेगा कि कितने सारे पेजेस आपके पास अवेलेबल हैं। अगर आप पब्लिश पे क्लिक करेंगे तो पब्लिश कौन कौन से पेज है, ड्राफ्ट कौन कौन से पेज हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको इस तरीके से चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं अपने पेजेस के रिगार्डिंग, ओके। और यहाँ पे हम लोग कमेंट्स की जो मैं बात कर रहा था, जैसे सपोज़ आपने जो ब्लॉग क्रिएट किया है, ब्लॉग एक तरीके से एक पीस ऑफ कंटेंट होता है जो कि आप लिखते हैं या फिर आप एक तरीके से आपकी कोई इमेज है, राइट। तो उस पर्टिकुलर इमेज को अगर आप वेबसाइट पे अपलोड कर रहे हैं, वो एक तरीके से ऐसी इमेज है जो कि काफ़ी इंफॉर्मेटिव इमेज है, जिससे कि आप एक तरीके से इंफॉर्मेशन ऐड कर रहे हैं यूज़र पे, तो वहाँ पे वो एक तरीके से कंटेंट है जो कि आप एक तरीके से अपनी वेबसाइट पे डाल सकते हैं, उसे ब्लॉग के तरीके से आप कंज्यूम कर सकते हैं, तो उसे ब्लॉग बोलेंगे। तो हम तो उसमें जो कमेंट्स आएंगे, जो अब यूज़र होगा, जो बेसिकली जो आपकी वेबसाइट पे लैंड करेंगे, जो यूज़र्स होंगे जो आपकी वेबसाइट पे आएंगे, तो वो यहाँ पे आके जो है कमेंट आपकी वेबसाइट पे करेंगे। जैसे यूट्यूब पे क्या होता है कि जैसे कमेंट करते हैं आप यूट्यूब की कोई भी वीडियो पे, तो उस तरीके से इस पर्टिकुलर ब्लॉग्स पे जो है वो जो कमेंट्स होंगे वो यहाँ पे आपको शो होंगे सारे के सारे। तो उनमें जैसे आपको कोई पर्टिकुलर कमेंट जो है वो हाइड करना है, डिलीट करना है, जो भी आपको करना है, अप्रूव करना है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ से आप कर सकते हैं।
बाकी इस डब्ल्यू पी फॉर्म्स को हम लोग अभी यहीं रहने देते हैं कि ये प्लगइन माइट भी हम लोग चेंज कर देंगे इन फ्यूचर। और अपीयरेंस जो है यहाँ पे आपकी थीम्स आती हैं सारी की सारी। तो यहाँ पे जितनी भी थीम्स होंगी आपकी, जैसे जो आपका अब जैसे हमारा जो पेज है वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से ठीक बढ़िया नहीं लग रहा है, एकदम अगली टाइप लग रहा है, मतलब इतना अच्छा लुक नहीं है उसका, राइट। हमें ecommerce बेस्ड चाहिए तो हम लोग उसके लिए ओशन डब्ल्यू पी थीम जो है वो यूज़ करेंगे। तो उसके लिए जैसे हम लोग यहाँ से जो है वो एक्टिवेट कर लेंगे इसे क्लिक करके। यहाँ पे आप क्लिक करके जैसे हमने देखा कि हम लोगों ने जो है वो एक तरीके से इस पर्टिकुलर चीज़ को जो है वो एक्टिवेट कर लिया है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे जैसे हमारी पहले जो है ये थीम एक्टिवेट, पहले अभी जो है ये थीम एक्टिवेट हो गई है, पहले हमारी कोई और थीम एक्टिवेटेड थी जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन जो है वो थीम एक्टिवेटेड थी, राइट। तो बाकी थीम्स की हमें फ़िलहाल जो है वो ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए जो है हम इन बाकी थीम्स को जो है वो डिलीट कर देंगे। तो डिलीट कैसे करना है, आपको थीम डिटेल्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आपको आ रहा होगा राइट हैंड साइड पे नीचे। तो यहाँ पे डिलीट को क्लिक करके यहाँ पे आपको कंफर्म ओके कर देना है और ये डिलीट हो जाएंगी। इसी तरीके से जो है आपको बाकी थीम्स को भी डिलीट कर लेना है, ताकि आपके जो सर्वर है इस जितना भी डेटा है उस पर कम से कम डेटा रहे, फालतू डेटा ना रहे, तो वही अच्छा रहता है, ताकि आपकी स्पीड जो है वेबसाइट की वो भी ऑप्टिमाइज्ड रहे, फालतू डेटा ना रहे आपके सर्वर पे। जो आप बेसिकली सर्वर यहाँ पे क्या है, सर्वर जहाँ पे आपने अपनी वेबसाइट को रखा है, जैसे आपका कंप्यूटर है तो वो कंप्यूटर क्या कर रहा है, कंप्यूटर आपका जो है डेटा स्टोर कर रहा है आपका। तो उसी तरीके से आपकी वेबसाइट जो है डेटा है, एक तरीके से जो इन्फॉर्मेशन है वो वो एक तरीके से एक कंप्यूटर पे स्टोर हो रही है, जो कि आपके पास नहीं है। वो एक तरीके से एक ऐसी जगह लोकेशन, ऐसी रिमोट लोकेशन पे है जो कि आपको नहीं पता उस लोकेशन के रिगार्डिंग। तो वो लोकेशन जो है, जैसे आप हमने जैसे अपने बेसिकली हमारा जो होस्टिंग सेटिंग थी उसके अंदर वो सिंगापुर का सर्वर था, तो सिंगापुर में हमारा सर्वर है जहाँ पे एक कंप्यूटर है एक तरीके से, जहाँ पे हमने सारा डेटा अपना लोड कर रखा है वेबसाइट का। तो हमें कुछ लिमिटेड डेटा स्टोरेज करने के लिए जो है वो अथॉरिटी मिलती है, जहाँ पे हम लोग लिमिटेड डेटा स्टोर कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप स्टोर करेंगे वैसे वैसे आपका जो कंप्यूटर है वो जो आपका सर्वर है वो एक तरीके से हैवी होता जाएगा और आपका जो स्पीड है वो कम होती रहेगी। तो इसीलिए जो है वो आपको वैसे इससे तो वैसे इतना फ़र्क नहीं पड़ता है थीम से, लेकिन हाँ आपको करना ज़रूरी है, तो इसे डिलीट कर सकते हैं आप। और साथ में जो है यहाँ पे कुछ कस्टमाइजेशंस के ऑप्शन जिसमें आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने थीम्स को, यहाँ पे विजिट्स हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे आने वाली वीडियोस जब हम लोग थीम को अच्छे से सेटअप करेंगे ना, तब हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से आपको थीम को सेटअप करना है। बाकी हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ यही जानेंगे कि ओवरव्यू क्या है, इस पर्टिकुलर चीज़ में क्या चीज़ क्या रोल प्ले करती है, वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आपको ये सब चीज़ें पता है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में भी जानेंगे बाकी चीज़ें। लेकिन हाँ, ये काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी क्योंकि मैं इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें कवर करूँगा जो हो सकता है आपको मेरी पता ही ना हो, तो वो चीज़ आपको यूज़फुल हो सकती हैं आने वाली वीडियोज़ में भी। तो इस पूरी वीडियो को अच्छे से देखिए, ठीक है। हो सकता है मैं भी थोड़ी वीडियो जो है वो थोड़ी लॉन्ग भी हो रही हो, ठीक है। तो बाकी ये बाकी ये सारी चीज़ें हो रही हैं ओशन डब्ल्यू पी, तो हमारी थीम का नाम होगा ओशन डब्ल्यू पी। अगर आपको ये चीज़ ना दिख रही हो तो आप इसे सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। सर्च करने के लिए क्या करना है, आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है ओशन W P इस तरीके से सर्च करके एंटर मार देना है आपको। यहाँ पर जैसे देखिएगा फ़र्स्ट थीम ही आ रही है ओशन डब्ल्यू पी ठीक है, इस पर्टिकुलर थीम को इंस्टॉल करना है, बाकी किसी को मत कर दीजिएगा, वो travel ocean not sure try करना चाहते हैं तो कर ले सकते हैं आप, लेकिन वैसे ओशन डब्ल्यू पी में बहुत सारी ऐसी सेटिंग्स है जो कि आपको एक ऐसा वेबसाइट बेसिकली ecommerce स्टोर बना के दे देगी जो कि आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शॉपिफाई भी आपको वो चीज़ करके दे। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको ईजीली जो है वो कर सकते हैं इन सब चीज़ों से। बाकी कस्टमाइज़ का एक टैब दे रखा है हमें, जो कि अपीयरेंस के अंदर ही है, और इसको हम लोग जैसे क्लिक करते हैं तो हम जो है अपनी वेबसाइट पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे हमें कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपनी वेबसाइट को। तो यहाँ पे जैसे प्रीमियम एडॉन्स अवेलेबल, ये हमें इस पर ध्यान देने की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप अपना स्टोर का जो टाइटल है वो आप चेंज कर सकते हैं। सपोज़ आपने कोई, सपोज़ आपका जो नाम है आप स्टोर का वो आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से होगा आपका चेंज, ठीक है। और भी बहुत सी जो है सेटिंग्स अवेलेबल है जहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। अगर easy तरीके से जाना चाहेंगे तो इससे कर सकते हैं। और टैगलाइन जो है वो एक तरीके से आपकी बिज़नेस को रिप्रेजेंट करती है एक तरीके से। जैसे अगर आप बेसिकली मैं आपको एक तरीके से मिल्क का एग्जांपल लेके बताता हूँ, जैसे अमूल मिल्क है, राइट, तो उसका टैगलाइन है अमूल दूध पीता है india, राइट, तो वो एक तरीके से टैगलाइन है। तो उस तरीके की कोई टैगलाइन अपने बिजनेस के लिए क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप आ, क्या करते हैं बिजनेस में, क्या प्रोडक्ट सेल करते हैं, वो भी आप टैगलाइन में जो है वो इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। और display site title and tagline, तो ये आपके पे डिपेंड करता है कि आपको करना है कि नहीं डिस्प्ले। तो यहाँ पे हम लोग डिस्प्ले कर रखा है। वैसे हम लोग आगे जाके इसका जो स्टोर का नाम है वो हम लोग एक तरीके से लोगो डिज़ाइन करेंगे, जो कि हम जे पी जी या पी एन जी इमेजेस जो रहेंगी वो हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। तो वो भी हमारी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे हम कि किस तरीके से आपको जो है वो अपना लोगो डिज़ाइन करना है, किस तरीके से जो है वो आपको अपना बेसिकली आपको कैसे कलर स्कीम्स देखनी है, कौन सी कलर आपके ब्रांड के लिए आपको अच्छा रहता है, कि क्या करना है आपको, वो सारी चीज़ें हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। और इसके बाद जैसे जो है वो साइट आइडेंटिटी है, ये हमारा हो गया। चलो कस्टमाइजेशन कलर्स के रिगार्डिंग यहाँ पे कलर्स आप डाल सकते हैं। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप डाल सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पे आपको कोई कंटेंट प्लेस करना है, सपोज़ यहाँ पे आप डाल सकते हैं कि free delivery available on this much particular order quantity, right, तो उतना आप वहाँ डाल सकते हैं। या फिर यहाँ डाल सकते हैं सी ओ डी अवेलेबल, या फिर ये सारे जो आपके एक तरीके से जो ऑफर्स होंगे वो यहाँ पे आप जो है वो हेडर सेक्शन में, जो कि आपका ये वाला हेड है जिससे उसके टॉप में होगा, जो कि हम लोग जैसे टॉप बार यहाँ पे लिख रखा है, इसको क्लिक करने से हम लोग जैसे जनरल पे जाएंगे और उसके बाद में यहाँ पे जैसे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे शो ऑन ऑल डिवाइसेस लिखा हुआ है, इसका कंटेंट भी हमारा है, इस साइड पे नहीं होगा, माइट भी जो है वो कंटेंट में होगा, राइट। तो कंटेंट में जो है वो यहाँ पे हमारा जो है कंटेंट आ जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा है प्ली प्लेस जो कंटेंट here, तो मैं सपोज यहाँ लिख देता हूँ सी ओ डी अवेलेबल। ये डिपेंड करता है आपको रखना है कि नहीं रखना है आपका सी ओ डी अवेलेबल, ओके। तो ये डिपेंड करता है आप पे। बाकी आ, मैंने यहाँ पे बस सैम्पल के लिए लिख दिया C O D available free shipping.
या तो यहाँ पे आप ऐसे ले सकते हैं कि इतना percent discount fifty percent discount on this particular product for only for today. और ये इस तरीके से आप एक तरीके से वो क्रिएट कर सकते हैं, अर्जेंसी क्रिएट कर सकते हैं, जिससे कि कस्टमर आपकी वेबसाइट पर आएगा, हो सकता है माइट भी उसने वो जो प्रोडक्ट जिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को देखने आया है वो उसे वो प्रोडक्ट ना अच्छा ना लगा हो, लेकिन वो आपका एक तरीके से हेडर देखता है और उसने देखा कि भाई ये प्रोडक्ट जो है वो इतने डिस्काउंट पे अवेलेबल हो सकता है, वो प्रोडक्ट पे जाके चेकआउट करे कि भाई ये कौन सा प्रोडक्ट है जिस पे इतना डिस्काउंट मिल रहा है, और वो चीज़ को परचेस कर ले। तो हो सकता है ऐसी जो है वो पॉसिबिलिटीज़ हों, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें होंगी और इसको पब्लिश करना ज़रूरी है। अगर पब्लिश करेंगे तभी वो आपका जो है सेव होगा, अदरवाइज़ रिफ़्रेश करेंगे तो वो चीज़ें जो है वो वापस से पहले जैसे हो जाएंगी, ठीक है। इस तरीके से आप आगे पीछे जो है वो नेविगेट कर सकते हैं सब चीज़ों में। बाकी इसे हम लोग क्लोज़ कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको क्रॉस का टैब दे रखा है, उसे क्लिक करेंगे तो क्लोज़ हो जाएगा। यहाँ पे विजिट्स का ऑप्शन है और जैसे ही देख सकते हैं कि हमारी जो थीम्स थी वो सारी आ रही है। यहाँ पे हमें जो है वो अगर थीम्स वापस क्लिक करेंगे तो हमारी जो इंस्टॉल्ड थीम्स हैं जो हमने इंस्टॉल कर रखी हैं वही अवेलेबल होगी, जो कि ओशन डब्ल्यू पी है। और यहाँ पे विजिट्स जो है वो हम चेक कर लेते हैं। ये विजिट्स जो है वो आपको एक तरीके से आपका हेडर क्या होगा, फुटर क्या होगा। फुटर में मतलब कि जो नीचे का जो पोर्शन होता है जहाँ पे आप देखते हैं कि काफ़ी कंपनी की डिटेल्स होती हैं, जो कंपनी का एड्रेस होता है या फिर कंपनी का नंबर होता है या कंपनी के जितनी पॉलिसीज़ के रिगार्डिंग बताया रखा होता है, जो लिंक्स होते हैं पॉलिसीज़ के, वो सारी चीज़ें होती हैं जैसे नीचे के पोर्शन में। तो वो सारी चीज़ें जो है हम लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं। बाकी आ, बाकी बहुत सी चीज़ें जो है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। साइड बार अगर आप रखना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें। बाकी इस चीज़ में रिगार्डिंग ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, ये जब हम लोग जब बनाएंगे तो बहुत easy आप समझ पाएंगे इस चीज़ को। और विजिट्स जो है इतना ही होता है बस। बाकी मेन्यूज़ में जाके देख लेते हैं। मेन्यूज़ जो है वो यहाँ पे हमें मेन्यूज़ का कुछ ज़्यादा है नहीं अभी, और हेडर्स वेडर्स सब कुछ हम लोग अगली वीडियो में जानेंगे, अगली से अगली वीडियो में, बिकॉज अगली वीडियो में हम लोग लोगो कैसे बनाना है वो जानेंगे, उसके बाद हम लोग अगली वीडियो में उसके बात करेंगे किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे प्लगइन्स जो है एक तरीके से बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो रोल एक तरीके से प्ले करते हैं पूरे WordPress में, बिकॉज WordPress में अगर प्लगइन्स ना हो तो एक तरीके से WordPress फीका है अगर देखा जाए तो। बिकॉज WordPress एक तरीके से एक ऐसी वेबसाइट, एक तरीके से वेबसाइट बिल्डर है, मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं जहाँ पे आ, आ, बहुत से प्लगइन्स जो है जब आते हैं तब जाके वो एक तरीके से बहुत ब्यूटीफुल बन जाता है। तो यहाँ पे प्लगइन्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है, बिकॉज अगर आप प्लगइन्स नहीं होंगे तो आपको वो सारी चीज़ें कोड करनी पड़ेगी, तो ये इसलिए बहुत easy बन जाता है WordPress. अगर आप बात करेंगे अगर कोई आप वेबसाइट बनवा रहे हैं तो उसमें आपको कोडिंग करवा के बनवाना पड़ेगा, वो हो सकता है भी ज़्यादा टाइम भी लग जाए। यहाँ पे सारे प्लगइन्स आपको मिल जाएंगे तो वो आपके लिए काफ़ी ईजीली बन जाएगा। और इस चीज़ में आप जैसे वो सिक्योरिटी रिलेटेड काफ़ी प्लगइन्स होते हैं या फिर बहुत सी चीज़ें होती हैं जो खर्चा आपका बच जाएगा उसमें। और यहाँ बहुत से free प्लगइन्स मिलेंगे आपको, मैं सच्ची बता रहा हूँ। जो अगर आप वही शॉपिफाई में जाएंगे तो वहाँ पे शॉपिफाई में आपको बहुत से जो है वो यहाँ पे जो free प्लगइन्स मिल रहे हैं वो हो सकता है वहाँ पे जो है वो पेड में हो।
आपको पे करके जो है वो परचेज़ करना हो। तो स्टार्टिंग कर रहे हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं किसी को भी, राइट, कि आप जैसे मार्केटिंग में बहुत ज़्यादा स्पेंड करते हैं बिकॉज आपको प्रोडक्ट फाइंड करना होता है, आपको कौन सा प्रोडक्ट जो है वो सेल आउट करना है, तो उसके लिए आप मार्केटिंग में काफ़ी ज़्यादा डॉलर्स जो हैं वो लगाएंगे, काफ़ी पैसे लगाएंगे, राइट। तो उसमें आपको ज़्यादा फोकस करना है। इनफैक्ट इस पर ही फोकस करना ज़रूरी है, लेकिन इसमें हम लोग धीरे धीरे करके फोकस कर सकते हैं। लेकिन मेन चीज़ मार्केटिंग है, आपका प्रोडक्ट मेन है, राइट। प्रोडक्ट आपका जब कस्टमर को पहुंचेगा, आपको पता चलेगा फीडबैक कि आपको उस चीज़ को कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है, आपको ब्रांड को किस तरीके से डेवलप करना है। बिकॉज शॉपिफाई में क्या आपको लगातार बेसिस पे जो है वो ज़्यादा पेमेंट्स जो है वो करनी पड़ती है, जिस वजह से क्या होगा कि आप एक टाइम पे आके बोलेंगे कि भाई ज़्यादा पेमेंट्स आ रही है, मैं पर्टिकुलर दो या तीन महीने बाद बंद कर दूंगा। लेकिन इसमें क्या होगा कि आपका एक साल तक आप पूरा आपने डोमेन परचेज कर लिया, होस्टिंग परचेज कर लिया, जिससे कि आपका एक तरीके से बन जाओगे, आपको जो है एक तरीके से ब्रांड जो है आप एक लॉन्ग टर्म में आपको लॉन्ग टाइम मिल जाएगा आपको ब्रांड डेवलप करने के लिए, जिससे कि आप ईजिली जो है चीज़ों को समझ पाओगे और ज़्यादा टाइम लेके अपनी चीज़ों को समझना अच्छा लगता है, बिकॉज यहाँ पे आपको जो है वो एक तरीके से चीज़ों को आ, समझने का टाइम मिलेगा। बाकी यहाँ पे प्लगइन्स जो है वो एक तरीके से ऐप्स होते हैं जो आप मोबाइल में जैसे यूज़ करते हैं, मोबाइल में आप ऐप्स डाउनलोड करते हैं ताकि आपके मोबाइल की फंक्शनैलिटीज़ जो हैं वो इंक्रीज़ हो पाएँ, तो उस तरीके से भी आप इसे कोरिलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे तीन फ़िलहाल जो है वो प्लगइन्स डाउनलोडेड हैं, जो कि all in one W P migration है। इसे हम लोग डिलीट भी कर सकते हैं, डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं, नो नीड, बिकॉज ये बेसिकली तब के लिए था जब हम लोग बेसिकली वेबसाइट को माइग्रेट करते हैं, ताकि एक सर्वर से दूसरे सर्वर में सपोज आप माइग्रेट कर रहे हैं तो उसके लिए बेसिकली ये है। और लाइट स्पीड कैची, ये आपका कैच का प्लगइन है जो कि आपको रहने देना चाहिए। और डब्ल्यू पी फॉर्म्स लाइट ये हम आगे जाके चेंज करेंगे। प्लगइन्स को हम लोग ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करेंगे, इससे ज़्यादा प्लगइन्स हम लोग डिलीट कर सकते हैं। इनफैक्ट ये भी हम लोग डिलीट कर देंगे। बाकी बाकी हम लोग देख लेते हैं, इंस्टॉल प्लगइन्स हो गए। यहाँ पे ऐड न्यू प्लगइन्स का ऑप्शन होगा। ऐड न्यू प्लगइन्स को जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जितने भी प्लगइन्स देख सकते हैं कोई भी चीज़ के रिगार्डिंग। सपोज़ हमने लिखा ecommerce, ठीक है, क्योंकि हमारा काम ecommerce का है तो हमें ecommerce के रिलेटेड काफ़ी प्लगइन्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहला प्लगइन आता है woocommerce, यानी कि यही मेन प्लगइन है जो कि हमें e commerce basically website create करने में हेल्प करेगा। तो मैंने जैसे कि आपको कहा था हम लोग woocommerce पे सीखेंगे सारी चीज़ें, तो वो एक प्लगइन है, एक तरीके से एक ऐप है और ये free है सबसे बड़ी बात तो, ठीक है। और ये बाय ऑटोमेटिक, ये चीज़ याद रखिए किससे आ, किसके थ्रू वो बना हुआ है, या फिर आप मेरी वीडियो चेक कर सकते हैं उसमें लिखा है जैसे देख सकते हैं बाय ऑटोमेटिक, ये चीज़ ज़रूर चेक कीजिएगा। और आ, जैसे प्लगइन कोई भी हम लोग डाउनलोड करते हैं तो उसकी दो या तीन चीज़ें चेक करते हैं कि वो कब अपडेट हुआ था, क्या कंपैटिबल है कि नहीं है वो हमारे WordPress के थ्रू, या फिर जो है वो जो उसका ऑथर है वो एक जेन्युइन ऑथर है या नहीं है, रिव्यूज़ क्या हैं उसके। बाकी इन सब चीज़ों को बेसिस पे जो हम लोग कोई भी प्लगइन को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्लगइन्स डाउनलोड कर लेने हैं। तो हमारा सबसे पहला इंपॉर्टेंट प्लगइन जो है वो इंस्टॉल woocommerce का है प्लगइन, तो इसे हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं। बाकी और भी प्लगइन्स होंगे जो कि हम लोग अगली वीडियो में जानेंगे कि क्या क्या प्लगइन्स हमें डाउनलोड करने हैं। फिलहाल इसमें मैं जो है सिर्फ woocommerce डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ आपको कैसे इंस्टॉल करना है। ये आ, WooCommerce का जैसे हमने इंस्टॉल नाउ पे क्लिक किया तो ये इंस्टॉलिंग जो है वो शो कर रहा है हमें। तो इस तरीके से ये जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद जो है हमें एक्टिवेट करने का एक बटन जो है वो शो होगा और हमें जो है बस वो एक्टिवेट का बटन क्लिक करना है और हमारा जो है एक्टिवेट हो जाएगा वो प्लगइन, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग सारे प्लगइन्स को जो है वो डाउनलोड करेंगे और <clears throat> जो जो प्लगइन्स हमें यूज़फुल होंगे उन्हें कोई एक्स्ट्रा प्लगइन्स डाउनलोड करेंगे तो उससे क्या होगा, आपकी जो वेबसाइट की स्पीड है वो हो सकता है माइट भी जो है वो स्लो हो जाए। और वेबसाइट की स्पीड काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ पे शॉपिफाई बहुत अच्छा रोल प्ले करता है बिकॉज यहाँ पे शॉपिफाई का सर्वर होता है। तो शॉपिफाई का स्पीड बेसिकली जो है वो एक तरीके से अच्छी होती है एक तरीके, क्योंकि यहाँ पे आपको ध्यान नहीं देना पड़ता इन सब चीज़ों पे कि भाई स्पीड कैसे चल रही है वेबसाइट की। लेकिन हाँ, यहाँ पे आप जो है एक तरीके से इस चीज़ को आउटसोर्स कर सकते हैं। अगर आपको सपोज़ आपके वेबसाइट की स्पीड इंक्रीज़ करनी है, जो आप वहाँ पर शॉपिफाई में पैसे दे रहे थे कि भाई शॉपिफाई को कि भाई आप जो है दो तीन हज़ार रुपये लेके महीने के दो तीन हज़ार रुपये जो ले रहे थे, जो तीस डॉलर के अराउंड होता है, राइट, तो वो आप जो दे रहे थे वो चीज़ आप एक, एक काम कर सकते हैं, जैसे आप आउटसोर्स कर सकते हैं उस काम को। कैसे करेंगे आप, क्या फ्रीलांसर या फिर इन तरीके की जो वेबसाइट होती हैं, फाइबर हो गया, ये सारी वेबसाइट जो होती हैं यहाँ पे जाके आप आउटसोर्स कर सकते हैं कि भाई आपके लिए जो है वो कोई और जो है वो उस वेबसाइट को स्पीड करके दे देगा, ताकि आपका जो काम है वो एक तरीके से वहाँ पे easy हो जाएगा। तो वहाँ पे वन टाइम मनी होगा, यहाँ यहाँ पे जो शॉपिफाई होगा या फिर और भी बहुत, मैं शॉपिफाई को एक तरीके से मैं बोलना चाहूँगा शॉपिफाई बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। अगर आप अपनी ब्रांड को डेवलप कर रहे हैं तो आप उसको शिफ्ट कर सकते हैं शॉपिफाई पे, बिकॉज शॉपिफाई आपको इतनी सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है। इनफैक्ट वो ए आई बेस्ड ऐप्स भी प्रोवाइड करता है, जिसमें कि आप ए आई क्या होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि आप जो है एक तरीके से या फिर जिसमें आपको जो है ऑगमेंटेड रियलिटी या फिर ए आर के थ्रू जो है आपका प्रोडक्ट जो है शो होगा। प्रोडक्ट यानी कि आप जैसे थ्री डी में अपने प्रोडक्ट को देख सकते हैं, जो आपका प्रोडक्ट है। सपोज़ आप जो है वो कुछ सेल कर रहे हैं, जैसे कि आ, क्या आप एग्जांपल लीजिए, आप सपोज़ सम, आप सपोज़ कोई सपोज़ कोई आप एक तरीके से हेडफोन सेल कर रहे हैं, राइट। तो हेडफोन्स में जैसे आप जो है वो एक तरीके से थ्री डी में आप चेक कर पाएंगे कि वो हेडफोन्स किस तरीके से दिखते हैं, और आप इनफैक्ट उसे अपने रूम में आप प्लेस करके देख सकते हैं कि आपके रूम में वो आपकी टेबल पे रखा हुआ कैसे दिखेगा। तो ये सारी चीज़ें के लिए बहुत एडवांस एडवांस ऐप्स जो हैं वो उसमें आपको मिल जाएंगे। उसका एक रीज़न ये भी है बिकॉज वो ऐप जो शॉपिफाई है वो एक पेड प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ पे जो डेवलपर्स होते हैं वो ज़्यादा करके जो है वो ऐप्स क्रिएट करते हैं, बिकॉज उन्हें पता है कि यहाँ पे जो ऑडियंस होगी वो पैसे पे करेंगी अपने प्लग प्लग ऐप्स के रिगार्डिंग, बिकॉज यहाँ पे मोस्टली जो ऐप्स मिलेंगे आपको पेड मिलेंगे। हाँ, free एप्लीकेशन free ऐप्स बहुत सारे हैं जो कि आपको ईजीली स्टार्ट करने में जो है वो हेल्प करते हैं, ठीक है। तो वो भी आप कर सकते हैं, वो एक तरीके से सेकंड ऑप्शन हो सकता है या फर्स्ट ऑप्शन भी हो सकता है। आपने भी वो चीज़ ट्राई कर रखी हूँ शॉपिफाई में, हो सकता है आप WordPress में जो है वो चीज़ ट्रांजिशन करना चाहते हो तो वो भी चीज़ चल सकती है। तो इस तरीके से हमने इसको बेसिकली डाउनलोड कर दिया है, WooCommerce को एक्टिवेट कर देंगे एक्टिवेट बटन पर क्लिक करके, और उसके बाद जैसे कि हम देख सकते हैं हम लोग जो है एक्टिवेट हो चुका है और ये हमें जो है वो डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर दिया गया है WooCommerce के पेज पे। तो यहाँ पे हमें जो है वो एक तरीके से सारी डिटेल्स जो है हमें फिलअप करनी होंगी, जैसे कि एड्रेस क्या है आपका, तो एड्रेस हम लोग सपोज डमी डाल देते हैं यहाँ पे हम लोग, जैसे कि स्टोर नेम, ठीक है ना, store name, dummy store name डाल देते हैं, डमी स्टोर नेम। और उसके बाद में कंट्री और रीजन हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं, सपोज़ india में, और फ़िलहाल के लिए हम लोग डाल देते हैं दिल्ली, और यहाँ पे भी दिल्ली डाल देते हैं। पोस्टल कोड जो भी डाल देते हैं हम लोग, सपोज़ दिल्ली का कोई भी कोड डाल देते हैं, ठीक है ना। और तो ये सब चीज़ें इसको क्लिक नहीं करना है, वो कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। Get improved features and faster fixes by sharing non sensitive data via, तो ये चीज़ को नो थैंक्स भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। फैशन अपैरल, ये सब चीज़ आपको सिलेक्ट करनी है कि कौन से पर्टिकुलर प्रोडक्ट में, ये आपकी मर्जी है, ज़रूरी नहीं है। मतलब इन्हें वैसे इन्हें बताने के लिए ये आप आप कुछ भी प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं अपने स्टोर पे, ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो in which product, in which industry does the store operate, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप जैसे कुछ भी डाल सकते हैं हम लोग, जैसे अगर आप पी ओ डी कर रहे हैं, print on demand, तो उसमें फैशन एंड अपैरल एसेसरीज को सिलेक्ट करके कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको प्रोडक्ट का टाइप देना है कि किस तरीके का प्रोडक्ट है। सपोज़ आप कोई डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप ये बेसिकली WordPress यूज़ कर सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि वही अगर आप डिजिटल प्रोडक्ट के लिए, और यहाँ पे ना सबसे बड़ी बात जो मैं भूल गया आपको बताना, WordPress का सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है वो यहाँ पे ये है कि आप जो है एक तरीके से जो आप बोलते हैं ना कि एक लैंडिंग पेज जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, वो भी खुद का कस्टमाइज्ड, जो आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आपको करना है। वही अगर आप बहुत से पेड सॉफ्टवेयर आते हैं इस चीज़ के लिए, बेसिकली जो पेड सर्विसेज हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल है, तो उन्हें भी यूज़ करके लोग करते हैं, लेकिन वो काफ़ी बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती हैं, जहाँ पे लैंडिंग पेजेस आपको क्रिएट करने को मौका मिलता है। लेकिन यहाँ पे आप लैंडिंग पेजेस क्रिएट कर सकते हैं वो भी बहुत कम प्राइस में, और साथ में उस चीज़ को ऑटोमेट भी कर सकते हैं, वो भी उसके लिए भी प्लगइन्स जो हैं वो free हैं, मतलब बहुत से जो प्लगइन्स हैं वो free हैं, उनमें कुछ एडिशनल फीचर्स हैं जो कि पेड हैं, बाकी बहुत ईजीली वो सब चीज़ें कर सकते हैं। आप लैंडिंग पेज क्रिएट कर सकते हैं अपने पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, कोई ब्रांडेड अगर कोई स्टोर बना रहे हैं तो उसमें भी आपको वो चीज़ चल जाएंगी। फिजिकल प्रोडक्ट जो है वो हमारा होगा, डाउनलोडेबल प्रोडक्ट नहीं होगा। अगर डाउनलोडेबल प्रोडक्ट, अगर सपोज आप फिजिकल प्रोडक्ट और डिजिटल प्रोडक्ट दोनों चीज़ साथ में सेल करना चाहते हैं तो वो चीज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे डाउनलोड्स क्लिक कर देंगे, ठीक है। बाकी subscription, membership, bookings, bundles, customizable product, ये सारी चीज़ों के लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है, लेकिन ज़रूरत नहीं है उस चीज़ की। तो हम लोग को फ़िलहाल डाउनलोड्स डाउनलोडेबल प्रोडक्ट नहीं सेल करना, तो कंटिन्यू कर देंगे। और यहाँ पे हमें ये पूछ रहा है कि क्या है आपके बिज़नेस के रिगार्डिंग बताइए आप, तो हम लोग यहाँ पे भी ये लिख देते हैं। और बाकी करेंटली सेलिंग एल्सवेयर, यहाँ पे नो अगर या नो या येस आपकी मर्जी है, डालना है क्या नहीं डालना, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें ऐसी की ऐसी ही हैं। ये हमें कुछ बेसिकली प्लगइन्स के रिगार्डिंग बता रहा है आई थिंक, राइट. इसको ऐसे ही रहने देते हैं और कंटिन्यू क्रिएट कर देते हैं। बाकी जो प्लगइन्स डाउनलोड होंगे उन्हें बाद में डिलीट भी कर सकते हैं, हमारी मर्जी है वो।
इसको कंटिन्यू क्लिक कर दिया है हमने और ये लोड हो रहा है, इसके लिए वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। तो यार देखो मतलब simple सी बात है, अगर आप लोगों को शॉपिफाई पसंद आ रहा है शॉपिफाई कीजिए, बिकॉज वहाँ पे आपको बहुत जल्दी वो चीज़ें वो कर लेंगे आप। वही चीज़ अगर आप WordPress की बात करेंगे तो यहाँ पे टाइम लगेगा, ऑब्वियस सी बात है। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें जो हैं वो खुद से सेटअप करनी पड़ेंगी। इनफैक्ट आपको जो है आपका WordPress का जो होम पेज है, बेसिकली जो वेब आपकी वेबसाइट का होम पेज है, वो भी आपको एक तरीके से खुद से क्रिएट करना पड़ेगा, क्योंकि आप एक तरीके से अपनी वेबसाइट बना रहे हैं, ठीक है। तो आपको सारी चीज़ें खुद से बनानी है, तो यहाँ पे डरने की बात नहीं है, लेकिन हाँ ये काफ़ी easy भी होगा बिकॉज यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, लेकिन आपको उससे कंपेरेटिवली ज़्यादा टाइम लगेगा, ऑब्वियसली बात है। इसको भी अगर आप बनवाना चाहते हैं किसी मतलब बेसिकली आप इसे आउटसोर्स कर सकते हैं, जो मैंने काम कर रहा हूँ इसे भी आप आउटसोर्स कर सकते हैं अगर आप आ, वो चीज़ को करना चाहते हैं तो, ठीक है, वो चीज़ भी कर सकते हैं। लेकिन वैसे बहुत easy होगा, तो इस पर्टिकुलर tutorial का आप वॉच करके ये चीज़ को बना सकते हैं। और यहाँ पे हमने जो है वो continue with my active theme, जो हमारी एक्टिव थीम थी उसके थ्रू ही कंटिन्यू करना है। Enhance your store with Jetpack and WooCommerce shipping and tax, तो इस चीज़ को हम लोग कर सकते हैं बिकॉज ये जेट पैक प्लगइन जो है वो हमें एक तरीके से हेल्प करता है कि आप जो है वो अपनी जो woocommerce का जो ऐप है वो हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि आप मोबाइल में अपने सेल्स को चेक कर सकते हैं और जो भी ऑर्डर कंफर्मेशन है वो मोबाइल के थ्रू ही कर सकते हैं, ताकि आपको बार बार अपना पीसी पे बैठना ना पड़े या फिर आपको एक तरीके से आप बाहर हैं कहीं पे तो आप चेक कर सकें आपके कितने ऑर्डर्स हैं आज के। तो यहाँ पे हमें येस प्लीज़ क्लिक कर देना है और ये जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। ये लास्ट स्टेप था, इसके बाद माइट भी एक और स्टेप होगा और इसके बाद ये पर्टिकुलर जो सेटअप है वो woocommerce का हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इतना ही है और देखते हैं कि ये कब तक होता है और ये थोड़ा टाइम लगेगा इसमें। WooCommerce shipping and tax, speed and security increase करता है, automated sales taxes, store management on the go, ये जो मैंने बताया आपको ऑटोमेटेड सेल्स टैक्स, यहाँ पे जो आप टैक्स जो होगा वो ऑटोमेटिकली जो है आपके प्रोडक्ट में जो है वो ऐड करना चाहते हैं, एक्सक्लूसिव इंक्लूसिव, तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं। तो जो आपको सेटअप करना है वो रख सकते हैं। ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है सेटअप करने में बिकॉज ये मेन प्लगइन है आपका जो यूज़ होगा, तो ठीक है, इसको थोड़ा टाइम लगेगा, वेट करते हैं थोड़े टाइम तक। और जब तक अगर आपको ऐसा कुछ लग रहा है ना कि अभी तक कुछ भी ऐसे सपोज लग रहा है कि कोई पर्टिकुलर चीज़ में डाउट आ रहा है, तो वो चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं कि क्या चीज़ का आपको नहीं समझ में आया, तो मैं आपको वो चीज़ के रिगार्डिंग कमेंट में क्लियर कर दूंगा, या तो फिर उसके रिगार्डिंग अगर कोई ऐसा टॉपिक होगा तो उसे वीडियो क्रिएट करके आपको समझा दूंगा कि किस तरीके से वो चीज़ें होती हैं। तो ये बिगनर्स के लिए वीडियो मैं वापस से कह रहा हूँ, अगर कोई ऐसा बंदा है जिसको बोर हो रहा है तो वो इसे स्किप भी कर सकता है, ठीक है। बाकी ये चीज़ हो रही है डाउनलोड, हो गया, ठीक है। तो ये हमारा अब जैसे यहाँ पे हमें जो लॉगिन क्रेडेंशियल्स जो हैं वो क्रिएट करने हैं, यहाँ पे use cookies by continuing you agree to their do got it, ठीक है ना, सो गॉट इट क्लिक कर लेंगे। कुकीज़ बेसिकली आपको हेल्प करते हैं। यहाँ पे कुकीज़ भी आपको पता होना चाहिए कुकीज़ क्या होता है। कुकीज़ जो है वो एक तरीके से आपको हेल्प करता है जब आपका डेटा एक तरीके से वो जब जैसे आपने सपोज को पर्टिकुलर चीज़ में लॉगिन कर रखा है, राइट, तो आप ये तो नहीं चाहेंगे कि बार बार लॉगिन करते रहें, तो वो चीज़ वो स्टोर करके रखता है कि भाई आपने लॉगिन कर रखा है उस चीज़ में, वापस आपको लॉगिन नहीं करना पड़ेगा। वो चीज़ में वापस जाएंगे वेबसाइट पे तो वो लॉगिन हुआ हुआ होगा, अगर आप रिमेंबर मी क्लिक करेंगे तो उस पर, तो वैसा होता है वो सारी चीज़ें। बाकी और भी बहुत सारे डेटा जो होता है कुकीज़ स्टोर करती है। तो चूज़ अ यूज़र नेम, तो यहाँ पे आपको यूज़र नेम जो भी डालना है वो आप डाल सकते हैं यहाँ पे। तो हम लोग यहाँ पे सपोज जो है वो स्टोर नेम डाल दें, पासवर्ड सेव्ड, ठीक है ना। तो हमारा जो पासवर्ड है वो सेव हो चुका है। और connecting as demo store authorization, your connect, authorizing your connection, ये ऑथराइज करेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें, बिकॉज यहाँ पे ये एक मेन प्लगइन है, मैं आपको फिर से कह रहा हूँ थोड़ा टाइम लगता है इस पर्टिकुलर प्लगइन को डाउनलोड होने में, इंस्टॉल होने में, सेटअप करने में। मेन प्लगइन है आपका, मैं फिर से कह रहा हूँ आपको, ठीक है। Welcome to your WooCommerce stores online headquarter. Next click कर लेंगे। A personalize inbox full of relevant advices, ठीक है। Good data leads to smart business decisions. अब यहाँ पे ना जैसे हम देख सकते हैं फिनिश सेटअप करने के लिए हमें जो है बता रहा है, ये हमारा जो सेटअप है हमारा वो ऑलमोस्ट हो रखा है। हमें जो है वो प्रोडक्ट को ऐड करना है, सेटअप पेमेंट्स करनी है, सेटअप टैक्स करना है, सेटअप टैक्स shipping करनी है और पर्सनलाइज माई स्टोर जो कि पर्सनलाइजेशन भी एक स्टेप है वो हमें करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ऑर्डर्स दिखेंगे, अपने कितने ऑर्डर्स आए हुए हैं, टोटल सेल्स दिखेंगी, विजिटर्स दिखेंगे, व्यूज़ दिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सारा स्टैट्स दिखेगा, simple. तो यहाँ पे हमें फ़िलहाल जो है वो यूरोज़ में जो है वो शो हो रहा है, जिसे हम लोग चेंज करेंगे। तो जैसे कि हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमें यूरोज़ में शो हो रहा था, तो हम लोग जो है सबसे पहले जो है वो यहाँ जाते हैं। तो यहाँ पे पहले woocommerce हमारा डाउनलोड हो गया, ठीक है ना। इसको हम लोग बाकी चीज़ों को जो है वो woocommerce हम लोग नेक्स्ट वीडियो की बनाएंगे जब उसमें हम लोग जानेंगे। तो हम लोग इसमें जो है वो प्रोडक्ट्स के रिगार्डिंग जान लेते हैं। तो यहाँ से आप जो है अपना प्रोडक्ट्स को ऐड कर पाएंगे, जो कि हमारा woocommerce का ही पार्ट होगा। और एनालिटिक्स जो है वो एक तरीके से प्रोडक्ट्स के रिलेटेड ही होगा, ये भी सेम चीज़ है। और यहाँ पे नेट सेल्स देख सकते हैं आप कि कितनी सेल्स थी month to date, previous year, या जो भी डिटेल्स हैं आपकी। यहाँ पे आप जो है चार्ट्स ऐड कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट, लेकिन ये आपको एग्जैक्ट डिटेल नहीं बताएंगे कि आपका बिजनेस कैसे वर्क कर रहा है, बिकॉज यहाँ पे आपको ये नहीं पता चल रहा कि आपका प्रॉफिट कितना है, आपका लॉस कितना है, आपका नेट सेल्स कितना है, वो तो पता चल रहा है। लेकिन बाकी जैसे आप ऐड, आपकी ऐड कॉस्ट कितनी लगी है पर्टिकुलर प्रोडक्ट को सेल लाने में, या फिर आपकी बाकी सारे एक्सपेंसेस कितने थे, तो वो सारी चीज़ें यहाँ नहीं दिखेंगी आपको। तो वो चीज़ के रिगार्डिंग आपको पर्सनली जो है वो एक तरीके से डेटा जो है वो मैनेज करना होगा और उस चीज़ को एनालाइज करना होगा, ठीक है। वो चीज़ को भी ऑटोमेट कर सकते हैं, वो चीज़ के रिगार्डिंग भी हम जानेंगे। और उसके बाद जैसे हम लोग देख सकते हैं एनालिटिक्स का टैब हो गया, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टैब होता है एक तरीके से woocommerce में, बिकॉज एनालिटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बिजनेस में। उससे आपको मोटिवेशन मिलेगा कि आपको क्या चीज़ करनी चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कौन सा स्टेप आपके लिए सही रहेगा बिजनेस के लिए, नहीं रहेगा, ठीक है। मार्केटिंग वाला टैब है, यहाँ पे आपको एक तरीके से बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि मेल चिम्प के थ्रू अगर आप सपोज़ ईमेल ऑटोमेशन ऑटोमेशन जो है चलाना चाहते हैं, या फिर इस तरीके की चीज़ें जो है करना चाहते हैं, फेसबुक का पिक्सल सेट करना चाहते हैं, गूगल का पिक्सल सेट करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी कर सकते हैं, जो कि हम इस चीज़ से नहीं करेंगे, हम अलग प्लगइन यूज़ करेंगे उसके लिए। रिकमेंडेड एक्सटेंशंस, तो ये हमें एक्सटेंशंस बता रहा है जो कि रिकमेंड कर रहा है, ये हमें फ़िलहाल इस पर ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हम लोग कूपन्स क्रिएट कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे हमें कूपन कूपन्स क्रिएट करने का ऑप्शन मिला है, तो ये कूपन्स भी आप एक तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपनी सेल्स को इंक्रीज़ करने के लिए। तो यहाँ पे जैसे कि क्या होता है ना कि जैसे कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट है, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे आप कोई कूपन क्रिएट करके भी अपने एडवर्टाइजमेंट में जो आप ऐड चला रहे हैं फेसबुक की या फिर गूगल की, तो उसमें आप जो है वो कूपन शो कर सकते हैं कि ये कूपन यूज़ कीजिए और इतना डिस्काउंट मिलेगा। तो उससे आप एक तरीके से ट्रैक भी कर सकते हैं कि आपको कितनी सेल्स जो है गूगल के थ्रू आई है। कूपन्स आपने दो तरीके के बांट दिए एक प्रोडक्ट के लिए कि भाई ये कूपन जो है वो गूगल एड्स में यूज़ होगा, ये कूपन जो है फेसबुक ऐड में यूज़ होगा। क्योंकि आने वाले टाइम में हो सकता है मैं भी जो ट्रैकिंग फीचर्स हैं वो एक तरीके से लिमिटेड हो जाए, जिसमें आप ट्रैक ही ना कर पाएँ कि भाई फेसबुक से कौन से प्रोडक्ट का सेल आया है या फिर गूगल से कौन से प्रोडक्ट की सेल आया है। तो वो चीज़ आप कैसे ट्रैक करेंगे, वो कूपन्स के थ्रू ट्रैक कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे आप सारे प्रोडक्ट्स को नहीं ट्रैक कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये सारा चीज़ जो है आप एक तरीके से अपना इनोवेशन जो है वो यूज़ कर सकते हैं। बाकी बहुत से कूपन से काफ़ी अच्छी चीज़ें जो है वो कर सकते हैं। तो इतना ही हम कूपन को रखते हैं। आप क्रिएट भी कर सकते हैं अपने कूपन को, जो कि हम जानेंगे जब वेबसाइट खुद क्रिएट हो जाएगी तब, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बेसिकली रिकमेंडेड कूपन एक्सटेंशंस दिखा रखा है, जिसमें आप कूपन के लिए कुछ एक्सटेंशंस भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि अभी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमने अपीयरेंस जान लिया था, प्लगइन्स जान लिया था, यूज़र्स नहीं जाना था। तो यूज़र्स जो हैं वो यहाँ पे आपके यूज़र्स होंगे जो कि आपकी वेबसाइट को यूज़ करेंगे, ठीक है ना, simple सी बात है ये तो। और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर जो होगा वो आपका रोल प्ले करेगा कि भाई पूरी वेबसाइट में कोई भी चेंजेस करने हैं उसे तो वो कर सकता है। तो जैसे अगर आपकी टीम है पूरी, ठीक है, तो उसमें कुछ एक टीम है जो कि प्रोडक्ट अपलोड पे काम करती है, तो उसमें आप इसको रोल दे देंगे कि भाई यहाँ पे जो है वो इस पर्टिकुलर पर्सन को सिर्फ प्रोडक्ट ऐड करने के लिए ही अथॉरिटी मिले, बाकी कोई सेटिंग्स को ना ही देख पाए ना ही जो है वो चेंज कर पाए। तो वो अथॉरिटी यहाँ से आप रोल असाइन कर सकते हैं, ताकि आपने सपोज उन्हें कोई पर्टिकुलर वर्क दिया है, ठीक है, तो वो ऐसा ना हो कि वो आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं वो हर डेटा आपका चेक कर पाएँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको एक तरह रोल मिलता है, रोल बेसिकली आप सेट कर सकते हैं किसी भी पर्सन का।
और यहाँ पे कस्टमर्स का डेटा भी आप चेक कर सकते हैं कि भाई क्या कस्टमर है, क्या क्या कस्टमर्स के नेम्स हैं, वो सारी चीज़ें भी चेक कर सकते हैं। बाकी ये टूल्स का ऑप्शन दे रखा है हमें, जो कि इतना ज़्यादा इंफॉर्मेटिव नहीं है और वेबसाइट वेरिफिकेशन सर्विस फालतू है। और ठीक है तो और इसके अंदर all in W P migration इसका हम लोग डिलीट कर देंगे इसे तो क्योंकि ये ज़रूरत नहीं है हमें। और यहाँ पे सेटिंग्स में आ गए। सेटिंग्स भी एक इंपॉर्टेंट टैब जो है वो है। और यहाँ पे जैसे मैंने आपको कहा था कि हम लोग जो है वो बहुत से तरीके से जो है अपने टाइटल जो है स्टोर का वो चेंज कर सकते हैं तो ये भी एक तरीका है। सेटिंग्स में जाके साइट टाइटल में चेंज कर दीजिए। यहाँ पे टैगलाइन चेंज कर सकते हैं WordPress का यूआरएल ओके यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे आपको जो है वो एस डाल देना है। अगर आपका एस है सपोज़ आपने जो है वो एस एस एल सर्टिफिकेट जो है वो इंस्टॉल कर रखा है अपने वेबसाइट पे, मैंने आपको सिखा रखा है कैसे करना है। लास्ट वेब लास्ट वीडियो में जाएँगे, मैंने आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में जो है वो दे देनी है। इसके थ्रू आप देख पाएँगे अगली पिछली वीडियो में कि भाई किस तरीके से आपको एस एस एल इंस्टॉल करना है, कैसे डोमेन करना है, तो वो सारी चीज़ें वहाँ मिल जाएँगी आपको। तो उसके बाद यहाँ पे एस डाल देंगे, आप यहाँ पे एस डाल के सेव कर देना है, ठीक है ना। तो इसके थ्रू क्या होगा, आपकी वेबसाइट सिक्योर हो जाएगी, बिकॉज यहाँ पे जैसे आप ट्रांजेक्शन होने वाली है आपकी वेबसाइट पे, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। उसके बाद में एडमिनिस्ट्रेशन ईमेल, यहाँ पे आपका ईमेल आ जाएगा, जो भी आपका ईमेल होगा वो। और उसके बाद में यहाँ पे एनी वन कैन रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे ताकि कोई भी बंदा आपकी वेबसाइट पे आके लॉगिन कर सके, अपनी क्रेडेंशियल्स क्रिएट कर सके एज अ कस्टमर। ओके, तो न्यू यूज़र डिफ़ॉल्ट रोल, तो वो रोल क्या होगा, सब्सक्राइबर होगा, शॉप मैनेजर होगा, कस्टमर होगा, कंट्रीब्यूटर होगा, ऑथर होगा, एडिटर होगा, एडमिनिस्ट्रेटर होगा, क्या होगा, सब्सक्राइबर होगा, ठीक है, simple. साइट लैंग्वेज इंग्लिश होगी। और U T C plus zero, time zone main important चीज़ है। टाइम जोन में आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, जब मैंने स्टार्ट किया था मुझे भी एग्जैक्टली समझ में नहीं आता था कि टाइम जोन कैसे सेट करा जाता है, टाइम जोन को क्या चीज़ कैसे समझी जाती है। तो मेनली ये चीज़ आपको मैं एक बार अच्छे से समझा देता हूँ कि क्या होता है ये। तो यहाँ पे आपका यूनिवर्सल टाइम जो है वो यू टी सी रिप्रेजेंट करता है। यू टी सी जो है वो एक तरीके से कोऑर्डिनेटेड यूनिवर्सल टाइम, इसका फुल फॉर्म ये है, ठीक है ना। यूनिवर्सल टाइम मतलब पूरे यूनिवर्स का उन्होंने एक तरीके से एक कांस्टेंट ले रखा है यूनिवर्सल टाइम, ठीक है। उसके बेसिस पे इन लोग सेट करते हैं सब कंट्रीज़ के टाइम ऑफसेट करके। मतलब जैसे ऑफसेट का मतलब बेसिकली यहाँ पे ये होता है, कोई भी चीज़ जैसे एक हमने एक कांस्टेंट बना लिया, एक पर्टिकुलर एक जैसे एक पर्टिकुलर पॉइंट बना दिया जहाँ पे आप उसके रेफरेंस लेके बताएंगे कि भाई उस पर्टिकुलर रेफरेंस पॉइंट से जो है कौन सी चीज़ कितनी आगे है या कौन सी चीज़ कितनी पीछे है, ठीक है। उस रेफरेंस पॉइंट को लेके हम लोग बताएंगे कि कौन सी चीज़ कितनी आगे है, कौन सी चीज़ कितनी पीछे है। तो आगे वाले के लिए हम लोग प्लस लगाएंगे, पीछे वाले के लिए हम लोग माइनस लगाएंगे। तो हमारा जो बेसिकली india अगर आप बात करेंगे, अगर india में ही सिर्फ सेल कर रहे हैं तो वहाँ पर टाइम जोन जो आपका आएगा वो आएगा U T C plus five thirty, यानी कि यहाँ पे आपका जो बेसिकली हमारा जो यूनिवर्सल टाइम है उससे साढ़े पाँच घंटा जो है हमारा आगे है india का टाइम।
तो इसलिए हम लोग U T C plus five thirty को सेलेक्ट कर लेंगे। कैसे करेंगे, इस पर क्लिक किया और यहाँ पे आ, हमें जो है वो U T C plus five thirty option मिल जाएगा, ये रहा। तो ये हमारा india का टाइम है, ठीक है। इसे आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। क्रॉस चेक करने के लिए यहाँ पे आपको आ जाएगा वो चीज़ जब आप सेव कर देंगे इसे तो। बाकी डेट फॉर्मेट जो है हमारा आप चेंज करना चाहते हैं तो आप वो चेंज कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। इसको वैसे चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे ऐसे किए ऐसे ही रहने देंगे। वीक स्टार्ट्स ऑन मंडे, एकदम सही, सेव चेंजेस, simple हो गया। तो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आपको जो आज की वीडियो जो है वो समझ में आई होगी क्लियरली। और मैंने इसमें आपको बेसिकली थोड़ा बड़ा भी हो गया है वीडियो में, खुद नोटिस किया इस चीज़ को, लेकिन मैंने आपको इस चीज़ में बहुत सी डिटेल में चीज़ें बताई हैं, बहुत सी चीज़ें जो कि आपको हो सकता है आने वाले tutorial वीडियोस में जो है वो बहुत हेल्प करे आपको और आप इजीली जो है चीज़ों को समझ पाएँ, बिकॉज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एक बिगनर के लिए समझना, बिकॉज़ यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ें होती हैं जो कि आपको समझना इंपॉर्टेंट होता है। कुछ टर्म्स होते हैं बेसिकली जो कि आपको नहीं समझ में आएंगे, तो वो टर्म्स मैंने आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में एक्सप्लेन कर दिए हैं। तो आप, आपको ये वीडियो आई होप अच्छी लगी होगी। नहीं समझ में आया कुछ भी टर्म, कुछ भी नहीं, कुछ ऐसा लग रहा है, कुछ ऐसी भी चीज़ है, कुछ लगना है नहीं समझ में आ रहा, या कुछ ऐसी चीज़ पूछना चाहते हैं आप WordPress से रिलेटेड या फिर कोई जो मैंने कंटेंट किया उसके रिलेटेड, तो उस पर्टिकुलर चीज़ के रिगार्डिंग आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मैं आपको जो है उस चीज़ के रिगार्डिंग जो है वो कमेंट करके फिर से बता दूंगा कि क्या चीज़ आपको करनी है कैसे, और उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो भी आपको बता कर बता सकता हूँ। बाकी आ, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।